Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। मैं एक न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ गाइस, और जो टॉपिक है आज की रीडिंग का वो है what is coming towards you next. आपकी लाइफ में आगे आ, क्या आ रहा है, what is coming towards you next. आपकी लव लाइफ में, आपकी पर्सनल लाइफ में, ठीक है, क्या बेसिकली चीज़ें होने वाली है, what is coming towards you next पर मैं रीडिंग कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने ना दो ग्रुप बनाए हुए हैं। ग्रुप वन के लिए मैंने यहाँ पर स्टोन रखा है क्लियर क्वार्ट्ज। तो अगर आप इस वाले स्टोन से अट्रैक्ट हो रहे हैं तो आप पाइल वन को सिलेक्ट कर सकते हैं। बेसिकली ये जो स्टोन है ना, ये पीस के लिए होता है। लाइफ में आपको पीस रहे, आप अपने डिसीजन अच्छे से ले पाएँ, ठीक है। तो ये है पाइल वन के लिए। देख लें अच्छे से आप स्टोन को। अगर आप इस स्टोन से अट्रैक्ट हो रहे हैं तो आप पाइल वन को सिलेक्ट कीजिए। और पाइल टू के लिए है यहाँ पर टाइगर आई। ओके, ये स्टोन है यहाँ पर टाइगर आई। तो अगर आप इस वाले स्टोन से अट्रैक्ट हो रहे हैं तो आप पाइल टू को सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। पाइल टू के लिए है टाइगर आई का स्टोन। देख सकते हैं आप किस तरीके से शाइन कर रहा है ये स्टोन, बिल्कुल टाइगर जैसे एक स्ट्रक्चर आ रहा है। I hope you can see. तो अगर आप इस वाले स्टोन से अट्रैक्ट हो रहे हैं तो आप पाइल टू को सिलेक्ट कर सकते हैं। ओके, ये है पाइल टू के लिए। तो जो स्टोन आपको इंट्यूटिवली अट्रैक्ट कर रहा है ना, आप उसे ही पिक करना। ये कॉन्फिडेंस के लिए है बेसिकली ये स्टोन, ठीक है। तो और ये पीस के लिए है। तो हम देखेंगे, आप सिलेक्ट कर लीजिए एक स्टोन को और फिर मैं आपको आपकी रीडिंग पर मिलूंगी और पता लगाएंगे आपकी लाइफ में आगे आप क्या अट्रैक्ट कर रहे हो, what is coming towards you next, क्या होने वाला है आगे, क्या होने वाला है, ठीक है, ये हम पता लगाएंगे। What is happening मतलब क्या होने वाला है, ठीक है, what is coming, क्या आ रहा है आपके पास, what is coming towards you next, ठीक है। तो I hope कि अब तक आपने एक पाइल सेलेक्ट कर लिया होगा। शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि ये general reading है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और ये रीडिंग timeless है, तो जब भी आप यहाँ तक पहुँचें आराम से देखिए। रीडिंग अगर आपके साथ पूरी तरह से रेजोनेट हो जाती है बहुत अच्छी बात है, ठीक है। और अगर नहीं होती तो जो एरिया आपके साथ रेजोनेट हो रहा है आप उसको सिलेक्ट कर लीजिए, बाकी को आप इग्नोर कर दीजिए। और अगर रीडिंग मैच नहीं होती है बिल्कुल भी तो फिर आप नेक्स्ट रीडिंग अपलोड होने का वेट कर सकते हैं या फिर किसी और चैनल पर जाकर भी आप वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। It's all up to you. Start करते हैं पाइल वन से और देखते हैं क्या आने वाला है आप लोगों के लिए। हेलो एवरीबॉडी, तो जिन्होंने भी चूज किया, किया है ये वाला stone clear quartz, let's see आपके लिए क्या आ रहा है, what is coming towards you next. मैं यहाँ रख देती हूँ। um, मुझे लगता है कि आपने ये स्टोन चूज़ किया है क्योंकि आपको अब क्लियरिटी है आपकी लाइफ में। आपको पता है आगे के जो भी डिसीजंस हैं वो क्या लेने हैं, क्या एक्शन लेना है आपको, कुछ ना कुछ क्लियरिटी आप तक पहुँच चुकी है, इसीलिए शायद आपने ये स्टोन सिलेक्ट करा है। और गाइज ये भी हो सकता है कि बहुत बड़ी टेंशन आपके माइंड से रिलीज़ हो चुकी है, ये भी एक मुझे साइन मिल रहा है यहाँ से, इसीलिए आपने ये स्टोन चूज़ किया है। आपने टाइगर आई वाला स्टोन इसीलिए चूज़ नहीं किया है बिकॉज आपके पास इनफ कॉन्फिडेंस है और अब आपके पास यू नो पीस भी आ रहा है। तो पीस उन्हीं के पास हो सकता है जिनके पास कॉन्फिडेंस होता है, ठीक है। तो आपके पास कॉन्फिडेंस भी है, अब आपके पास क्लियरिटी भी है, ठीक है। आपने इसीलिए ये वाला स्टोन सेलेक्ट करा है। लेट्स सी आपकी आपकी एनर्जी मैं पिक करूंगी, देन मैं जानूंगी कि आपकी लाइफ में what is coming towards you next, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन करेंगे, पहले आपकी एनर्जी पिक करेंगे। फिलहाल तो मैंने एनर्जी बता दी है स्टोन से आपको, पर फिर भी हम एक बार टैरो से देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या कहा था मैंने? ओ my God, oh my God guys, हम पता नहीं आप लोगों को समझ आया होगा या नहीं। आप जानते हो इन दोनों कार्ड के बीच में टावर है। टावर से पहले good luck, then tower, then ये सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। इसका मतलब है कि आपकी लाइफ से ये टावर मोमेंट खत्म हुआ है। मैंने क्या कहा था अभी ये स्टोन देखकर कि ऐसा कुछ हुआ है कि आपकी लाइफ में ना एक बहुत बड़ा बर्डन आपके माइंड से रिलीज हुआ है। वो यही तो था टावर मोमेंट। कुछ भी चैलेंज हो सकता है, चैलेंज हो सकता है आपकी लाइफ में, और मुझे लगता है कि यस आपको क्लियरिटी मिली है, तभी आपने ये वाला स्टोन सेलेक्ट करा है, क्लियर क्वार्ट्ज। यस गाइज, देखो आपने लाइफ में बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ गो थ्रू भी किया है, और अब आपने इस टावर मोमेंट को ख़त्म किया है अपनी लाइफ में। पूरे तरीके से तो मैं नहीं बोलूँगी, लेकिन आपके साथ आपका गुड लक है तो ये जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा। और आप जिस तरीके से आगे बढ़ रहे हो वो विक्ट्री की ही डायरेक्शन में आप आगे बढ़ रहे हो, जिसमें आपको विक्ट्री मिलने वाली है। अगर आपने कोई डिसीजन लिया है रिसेंटली तो आप उस डिसीजन पे ट्रस्ट कर सकते हैं, क्योंकि वो आपके इंट्यूशन ने गाइड कर कर आपको बताया है। अच्छा, मुझे यहाँ पर स्कॉर्पियो बहुत स्ट्रांग दिख रहा है। इसके अलावा यहाँ पे है टॉरस, यहाँ पर है Leo, Aquarius and Sagittarius. Scorpio, Taurus, Leo, Aquarius and Sagittarius, और यहाँ पर एरीज भी मुझे दिख रहा है। ये साइन मुझे अभी तक स्ट्रांग दिख रहे हैं।
टावर मोमेंट खत्म हो गया या होने वाला है, बहुत जल्द खत्म हो जाएगा। अब अब तो क्लियरिटी आ गई गाइज, अब तो अब जो डिसाइड कर रहा है ना उसी पे काम करना आगे, ये आपकी लाइफ में सक्सेस ले आएगा। देखो डेथ, मेजर ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है आपकी लाइफ में। और देखो स्कॉर्पियो का कार्ड आ गया। मैंने कहा था ना स्कॉर्पियो मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रांग दिख रहा है। यस, ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है आपकी लाइफ में, मेजर ट्रांसफॉर्मेशन जो आपकी लाइफ में विक्ट्री लेकर आ रहा है, आपकी लाइफ में आपका गुड लक लेकर आ रहा है, फॉर्चून लेकर आ रहा है, ब्लेसिंग्स लेकर आ रहा है। आपका पाथ ऐसा लग रहा है जैसे ना आपका जो रास्ता था जिसको आप फॉलो कर रहे थे वहाँ बहुत ज़्यादा फॉग था, अब वो फॉग हट गया है और आपको दूर तक का दिख रहा है कि यस आपको करना क्या है। ये चीज़ मैं एनर्जी यहाँ पिक कर पा रही हूँ। ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है गाइज आपकी लाइफ में, मेजर स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन हुए हैं। ओह माय गॉड, द एम्परर, आप एम्परर में कन्वर्ट हुए हो। आप बहुत ज़्यादा पावरफुल सोल, कॉन्फिडेंस, मैंने क्या कहा था, ये पीस उसी के पास हो सकता है जिसके पास कॉन्फिडेंस होता है। तो आप तो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है आपके अंदर, आप सेल्फ रिलायंट हैं, नॉलेजेबल हैं, एक्सपीरियंस है, दैट इज़ वाई आपने ये चूज़ किया है। कंग्रेचुलेशंस गाइस, टावर मूवमेंट खत्म हुआ है, गुड लक आ रहा है, विक्ट्री आ रही है, मेजर ट्रांसफॉर्मेशंस हो गए हैं। और, और मेजर ट्रांसफॉर्मेशन क्या बना रहा है आपको? मुझे लगता है कि आपने या तो एमबीए किया है या आप चाहते हैं एमबीए करना, क्योंकि मुझे बिजनेस से रिलेटेड आप, अ, का प्रोफेशन दिख रहा है। या तो आप प्लान कर रहे हैं कि एमबीए करना है, maybe, um, out of country और मे बी आउट ऑफ सिटी, कहीं ना कहीं मतलब दूर ही होगा आपका कॉलेज, अ, या, या तो आप कर चुके हो और आप अब अपने बिजनेस के लिए सोच रहे हो अच्छे से अच्छा करना, या फिर आप चाहते हो कि आप एमबीए करो, अगर नहीं किया अब तक तो। ऐसा मैं यहाँ देख रही हूँ, क्योंकि आपका बिजनेस, आप बिजनेस स्टार्ट करोगे, चाहे कितनी भी जॉब कर लो, एट दी एंड आपको बिजनेस ही करना है अपनी लाइफ में। और ये बिजनेस करने के लिए आपके लिए शायद एमबीए बहुत इंपॉर्टेंट है, या आपको करना ही पड़ेगा, या ये डेस्टिनी में लिखा है आपकी। आपकी एनर्जी तो बहुत अच्छी है, आप बहुत खुश हैं अपनी लाइफ में, एक बहुत बड़ी टेंशन आपने ख़त्म की है अपनी लाइफ से। अच्छा, ये लव लाइफ के बारे में नहीं है गाइस, ये सिर्फ अभी जो एनर्जी मैंने पिक की है आपकी, ये आपके वर्क एरिया से रिलेटेड है। मैं लव लाइफ के बारे में भी जानने की कोशिश करती हूँ, देखती हूँ क्या कार्ड्स आते हैं आपके लिए। Three of cups, Eight of cups in reverse. Okay, we have hanged man, we have star, we have the fool. Aquarius भी स्ट्रांग है। Five of cups bottom the deck से है यहाँ पर। लव लाइफ में अभी सिचुएशन थोड़ी सी ठीक नहीं दिख रही है, लेकिन उम्मीद है जल्दी ठीक हो जाएगी। ठीक हो जाएगी सिचुएशन, रिकन्सिलिएशन के चांसेस हैं। आप जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हो, हीलिंग प्रोसेस जो भी आप कर रहे हो, वो होगा ठीक। आप जो मांग रहे हो, आपकी इंट्यूशन तो कहते ही हैं कि अभी आपको देखो पता है कि आपकी लव लाइफ बहुत कॉम्प्लेक्स है, आपको अच्छे से पता है। और मे बी यहाँ थर्ड पार्टी सिचुएशन हो, आपको ऐसे भी थोड़े से आपकी इंट्यूशन आपको कह रही है कि यहाँ पे थर्ड पार्टी हो सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं आपके पार्ट आपको यही इंट्यूशन आ रही है कि आपके पार्टनर ने ना आपको आ, वेट पे रखा हुआ है। आपको यही लग रहा है कि थोड़ा सा डिले है, लेकिन आफ्टर डिले आपकी सारी विशेष पूरी होगी, इस बात की उम्मीद है आपको, और आपका रिकन्सिलिएशन भी हो जाएगा। यही आपकी एनर्जी मुझे यहाँ पर बता रही है कि आपकी थिंकिंग यही है, आपकी सोल यही सोच रही है, और आप सोचिए इस तरीके से, क्योंकि अगर आपकी एनर्जी एकदम क्लियर है, आपके अंदर कॉन्फिडेंस है, आपकी इंट्यूशन बहुत हाई है, तो आप जो फील कर रहे हो उस पर ट्रस्ट करना शुरू कर दो। ओके, लेट्स सी अब आपके लाइफ में आगे क्या आ रहा है। What is coming towards you next, let's see. अब हम यहाँ से पता करते हैं क्या अट्रैक्ट कर रहे हैं आप। Wait second, grief, we have grief card, we have victim, okay, we have perfection, despondence, prayer, wisdom, balance, bittersweet, ये भी कार्ड आ रहा था, क्रिएशन, ओके। यहाँ से है कंप्लीशन। कंप्लीट तो बहुत सारी चीज़ें हुई हैं लाइफ में, ठीक है, अबंडेंस भी आ रहा है, सेल्फ वर्थ आ रही है, पैशन। अच्छा, ये चीज़ें आने में ना थोड़ा सा टाइम लगेगा। ये जो तीन कार्ड यहाँ दिखे हैं, अबंडेंस, सेल्फ वर्थ और पैशन। पैशन तो आप फॉलो कर रहे हो, पैशनेट हो, जो भी आप करते हो उसके लिए बहुत पैशन है आपके अंदर, पर कुछ चीज़ें कंप्लीट हुई है लाइफ में से, टावर मोमेंट हटा है, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपकी लाइफ में आप आगे क्या क्या आ रहा है आपकी लाइफ में आगे। देखिए, आप बैलेंस बना पाएंगे, प्रॉपर बैलेंस अपनी लाइफ में। आपके काम जो भी अब आप स्ट्रेटजी फॉलो करने वाले हैं वो वर्क करेगी। सबसे पहली बात तो ये है, क्रिएटिव हो आप, इंट्यूटिव हो, ये तो मैं पहले से ही बोल रही हूँ। देखो इनके हाथ में भी स्टोन है, ठीक है। ऐसा लग रहा है जैसे डिवाइन ने आपको एक पावर दी है या फिर अपनी ब्लेसिंग्स दी है कि आपके लिए चीज़ें आसान हो रही है, आपकी प्रार्थनाएं वर्क कर रही है और आगे भी करने वाली है, ठीक है। अब आप जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हो, मन्नतें मांग रहे हो, आपके, आपका मैनिफेस्टेशन मतलब पूरा होगा। आपकी आवाज़ डिवाइन तक पहुंचती है और ऐसा लग रहा है जैसे, ऐसा लग रहा है जैसे डिवाइन आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं। आप देख सकते हैं। और देखो यहाँ पर भी इनके हाथ में कुछ है guys, can you see this? इनके हाथ में है, इनके हाथ में एक सोर्स है, एक लाइट है। आपके पास बहुत विजडम आ चुका है, आपके पास डिवाइन, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे आपके ये जो टावर मोमेंट ख़त्म हुआ है ना, इससे आप बहुत ज़्यादा मतलब इंट्यूटिव भी हुए हैं, बहुत सारे रास्ते आपको मिल रहे हैं, आप कैसे काम करने वाले हैं आगे, तो एक विजडम आपके, आप, आप तक पहुंचा है। अब आप जो भी डिसीजंस लेंगे वो सब ठीक होंगे। आप बहुत इंट्यूटिव हैं, क्रिएटिव हैं, परफेक्शन आ चुका है आपके अंदर। आप जानते हैं अब आपके दोनों हाथ में फ्रूट है, इवन इतना फ्रूट है कि एक आपके हाथ में आ भी नहीं रहे हैं, एक यहाँ पर है और देखो यहाँ पर एक ट्री है। Can you see this? इसका मतलब है कि अब आप जो भी सोच रहे हो वो बहुत आगे तक आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। तो जो भी डिसाइड किया है उस पर आप काम करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपके अंदर अब परफेक्शन है, विजडम है, आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हैं, इंट्यूटिव हैं, तो आपके लिए गए फैसले अब आगे चलकर काम करेंगे। प्रॉपर बैलेंस बनेगा आपकी लाइफ में। आपकी लाइफ में ऐसा लग रहा है कि चीज़ें ना सिंक्रोनाइज हो रही है, हर एक चीज़ बैलेंस हो रही है, प्रॉपर वे में अब आप करने वाले हो। ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि आपकी लाइफ से स्ट्रेस चला गया, टावर मूवमेंट खत्म हो गया, that is why victory आप अट्रैक्ट कर रहे हैं। ओके, लव लाइफ में थोड़ा सा मुझको यहाँ पर दिख रहे हैं इश्यूज। आपको लगेगा कि आप विक्टिम बन रहे हैं, आपको थोड़ा सा रोना आ सकता है। वैसे मुझे ये ज़्यादातर लोगों के लिए नहीं दिख रहा है ये वाला मैसेज, ये बहुत थोड़े से लोगों के लिए ही है, maybe fifteen to twenty percent लोगों के लिए ये मैसेजेस हैं, क्योंकि वो आज भी अपने पार्टनर को स्टॉक कर रहे हैं। और स्टॉक तो चलो कर लो, पर रो क्यों रहे हो? रोने की क्या ज़रूरत है? किसी इंसान के लिए रोकर अपना दिल क्यों दिखा, अ, क्यों मतलब, अ, हर्ट कर रहे हो खुद को? क्यों आप उदास हो रहे हो? क्यों आप परेशान हो रहे हो? क्यों पैनिक हो रहे हो? ये चीज़ें नहीं करनी। अगर ऐसा करोगे तो सच में फिर आप ग्रीफ में हो, फिर आप विक्टिम अपने आप ही बन रहे हो। आप अपनी लाइफ को खुद ही विक्टिम जैसा बना रहे हो और ग्रीफ में हो। इंस्टेड ऑफ you know क्राइंग आप अपनी लाइफ में कुछ करने की कोशिश करो, प्रेयर करो और अपनी लाइफ में विजडम ही लेकर आने की कोशिश करो, जैसे बाकियों ने किया है। आपको करना है इस तरीके से। इस पर, इस पर्सन के लिए रोककर, परेशान होकर आप इन्हें खुद से और और ज़्यादा दूर कर रहे हो। तो इसीलिए अपनी हीलिंग करो। यही करना है गाइज आपको, तभी कुछ रिस्पॉन्स मिलेगा आपको, ठीक है? वरना फिर आप जहाँ हैं वहीं हैं फिर। यहाँ से भी देख लेते हैं और क्या आपके लिए आप अट्रैक्ट कर रहे हो। लेट्स सी. इंट्यूशन तो बहुत ज़्यादा हाई है आपकी, ठीक है गाइज? बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव हो तो आप, मुझे लगता है यूनिवर्स से बहुत इजीली कनेक्ट हो जाओगे और आपको आपके आंसर्स भी मिलेंगे। ट्रुथ, जजमेंट आ रहा है आपके पास बहुत जल्दी। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि डिवाइन ने जजमेंट दे दिया है ये टावर मोमेंट खत्म कर कर, या फुलफिलमेंट ऑफ विशेस, आपकी विशेस पूरी होने वाली है, विशेस आपकी पूरी होने वाली है। यस, जो भी विश आप मांग रहे थे ना, वो विश आपकी पूरी हो जाएगी और पार्टनरशिप भी आपके पास आएगी। डिफरेंट फ्लैग, मे बी आप अब्रॉड जा रहे हैं एमबीए करने, मे बी <laughs> पॉसिबिलिटीज हैं। शेडो, आप अपने आप को अच्छे से और डीप वे में समझ पाएंगे अब आगे आपको क्या और इम्प्रूवमेंट्स लेकर आने हैं अपनी लाइफ में। Yes, and hope, sun card आ गया है। आपकी लाइफ में ये सनलाइट आ रही है, आपकी लाइफ में विक्ट्री आ रही है, आपकी लाइफ में क्लैरिटी आ रही है, आपकी लाइफ ओवरऑल बेटर हो रही है। आप सबको मैंने कई बार बताया है, जहां आपकी वर्क लाइफ, आपका प्रोफेशन, आपका करियर सेट हो जाएगा, वहीं आपकी लव लाइफ भी ठीक होनी शुरू हो जाएगी। इस बात पर भी ट्रस्ट कर कर आगे बढ़िए। देखो ये भी सक्सेस का ही कार्ड है, सक्सेस का कार्ड है ये। आपकी लाइफ में ओवरऑल सक्सेस आ रहा है, आपका थर्ड आई चाक्रा ओपन हो रहा है, थर्ड आई चाक्रा ओपन हो रहा है गाइज आपका। तो आपकी लाइफ में बहुत चीज़ें ऐसी आ रही हैं जो बहुत पॉजिटिव हैं आपके लिए, बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल साबित होंगी। आप जो डिसीजन लेने के लिए सोच रहे हो आप उस पर ट्रस्ट कर कर आगे बढ़िए, क्योंकि ये आपकी इंट्यूशन कह रही है और इंट्यूशन आपके इस टाइम बहुत ज़्यादा हाई है। आप सन अट्रैक्ट कर रहे हैं, आपकी विशेस पूरी होने वाली है। आपकी लाइफ में जो भी आप मांग रहे हो वो सच में आपकी मेहनत से ही पूरा हो रहा है गाइज। ये कोई ऐसा मिरेकल, मिरेकल भी अगर हो रहा है तो वो आपने अर्न करा है। इस मिरेकल को भी आपने अर्न करा है, डिवाइन को प्रूव करके दिखाया है कि आप मिरेकल के हकदार हैं। तो ये मिरेकल कह लीजिए या ब्लेसिंग्स कह लीजिए, और यस अपना हार्डवर्क भी बोलिए, ये आप ही का हार्डवर्क है जो आप, आपकी लाइफ में इतनी वंडरफुल चीज़ें लेकर आ रहा है। Okay so guys, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।
हेलो एवरीबॉडी, तो जिन्होंने भी टाइगर आई का स्टोन चूज़ किया है, लेट्स सी आपकी लाइफ में आगे क्या आ रहा है, what is coming towards you next. ठीक है, तो स्टोन से जो मैं एनर्जी पिक कर पा रही हूँ वो यही है कि आप लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड होने लगा है। ठीक है, आपके अंदर इनफ कॉन्फिडेंस आ रहा है और uh, आप कंसंट्रेशन बढ़ा पा रहे हो अपने काम में। ठीक है, आप नेगेटिविटी से लड़ने के लिए बिल्कुल रेडी हैं और अपनी लाइफ में ज़्यादा से ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं, हार्ड वर्क कर रहे हैं आप, ताकि आपकी लाइफ में ब्यूटीफुल चेंजेस आ सकें। ठीक है, लेट्स सी कि आपकी एनर्जी क्या है। आपकी एनर्जी पहले मैं पिक करूँगी, देन बताऊँगी कि आपकी तरफ क्या आ रहा है। पहले कार्ड्स को शफल कर लेते हैं, फिर देखते हैं क्या आता है। क्या एनर्जी है आपकी। Let's see. The fool. Yes, new beginning के लिए रेडी हैं आप, तभी तो इतना कॉन्फिडेंस आया है। नेगेटिविटी से लड़ने के लिए बिल्कुल रेडी हैं आप। Two of swords, ace of cups, three of swords, tower, death card, eight of wands, king of pentacles, three of cups, we have six of wands. Okay, तो मैंने आपकी एनर्जी पिक कर ली है यहाँ पर और सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है बॉटम ऑफ द डेक से। गाइज, um, जैसे कि मैंने आपको बताया कि राइट नाउ आपके पास इनफ कॉन्फिडेंस है to deal with all kind of negativities in your life. Yes, आपकी लाइफ में काफ़ी नेगेटिविटी मैं देख रही हूँ, आपकी लाइफ में काफ़ी हार्डशिप्स हैं आपकी लाइफ, आप मुझे लगता है आप रिसेंटली आपका या तो ब्रेकअप हुआ है या फिर ब्रेकअप कभी भी हुआ हो, थोड़े टाइम पहले हुआ है या फिर अभी अभी हुआ है, तो ये ब्रेकअप आपको काफ़ी ज़्यादा ना हार्ट एक पहुँचा रहा है। um, ऐसा हो सकता है कि दो तीन महीने हो गए हैं आपके ब्रेकअप को हुए हुए और आप, आपके ऊपर इतना ज़्यादा मतलब डिप्रेशन, एनजाइटी अटैक हुए हैं आपके ऊपर। और uh, लेकिन एक गुड न्यूज़ ये है कि आप इस दर्द से, इस सिचुएशन से निकलने की कोशिश कर रहे हैं, तभी आपने ये वाला टाइगर आई आपने सिलेक्ट करा है क्योंकि आपको स्ट्रांग बनना है, आपको इमोशनली स्ट्रांग बनना है, आपको अपनी लाइफ में कॉन्फिडेंस लेकर आना है और आपको किसी पर डिपेंड नहीं होना है। जैसे एक टाइगर अकेले भी खुश रह सकता है, उसी तरह का एटीट्यूड आप अडॉप्ट करने की सोच रहे हो, तभी आपने ये वाला क्रिस्टल, ये आ, ये स्टोन आपने सिलेक्ट करा है खुद के लिए। मैं देख रही हूँ आपकी लाइफ में टावर मोमेंट है, मुझे लगता है आप काफ़ी इमोशनल पर्सन है, तभी इस ब्रेकअप ने आपको हिला दिया, ठीक है। और आप बहुत ज़्यादा इमोशनली लॉस फील करने लग गए, आप अकेले एक कोने में बैठकर रोने लग गए, परेशान होने लग गए। लेकिन फिर आपने बोला क्यों करूँ मैं ऐसे, किस लिए करूँ, क्या मिल रहा है मुझे ऐसे करने से। इसीलिए फिर आपने क्या सोचा है ना कि अब आपको न्यू बिगिनिंग करनी है, अब आपको इस टावर मोमेंट से आप धीरे धीरे निकलने की कोशिश कर रहे हो पॉजिटिविटी में, ठीक है, लाइट खोजने की कोशिश कर रहे हो, अपनी ज़िंदगी को एक नए सिरे से जीने की कोशिश कर रहे हो। लेकिन मैं आपको एक बात बताती हूँ, अभी भी ना कहीं ना कहीं थोड़े से कंफ्यूज्ड आप हैं। अभी भी आपको कहीं ना कहीं ये लगता है कि शायद वो पर्सन वापस आ जाएगा, शायद वो वापस आ जाएगा। अभी आप कहीं कहीं वापस से आगे बढ़कर थोड़ा सा पीछे हो जाते हो। ये चीज़ भी मुझे अभी आपके अंदर ये कमी ही बोलूँगी गाइज मैं, ये कमी है, क्योंकि देखो अभी आप बहुत ज़्यादा रोए हैं, परेशान हुए हैं, आपने अपनी आंखें भी इतना, अपनी आंखों को इतना हर्ट किया है आपने अभी कुछ दिनों से, ये चीज़ भी मैं देख पा रही हूँ। आपको काफ़ी ज़्यादा you know आप काफ़ी इमोशनल लॉस में चले गए थे। लेकिन अभी आपने जो कॉन्फिडेंस गेन करा है, जो हिम्मत आपने दिखाई है, उसको प्रूव करके दिखाना पड़ेगा आपको डिवाइन को कि यस, आप अपने इमोशन को कंट्रोल कर सकते हैं, आप हर सिचुएशन में खुश रह सकते हैं और अपनी लाइफ को आप वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। अभी मुझे क्या दिख रहा है आपके करियर में, अच्छा ये चीज़ पता है पॉसिबल भी क्यों हुई है कि आप इस हार्ट एक से निकल पा रहे हैं। मुझे लगता है कि आपको ना कोई ऑफर लेटर मिला है किसी ना किसी कंपनी से, और ये ऑफर लेटर मिलने से आपकी लाइफ में ना एक नई किरण जागी है जीने की, खुश होने की, ठीक है। आपको लगता है कि आप अपनी लाइफ को वेस्ट नहीं करोगे, आप अपनी लाइफ में सेलिब्रेट करोगे, आप अपनी लाइफ में ये सक्सेस, विक्ट्री हासिल करने की कोशिश करोगे, आप अपनी लाइफ में मेजर ट्रांसफॉर्मेशंस लेकर आओगे, ठीक है। इस तरह का मुझे आपका एटीट्यूड अब दिख रहा है। ये पॉसिबल हुआ है क्योंकि आपने, आपको ये ऑफर लेटर मिला है, या कुछ भी हो सकता है गाइस, किसी अच्छे कोर्स में एडमिशन लिया है या फिर कोई अकेडमी ज्वाइन की है आपने, कुछ इस तरह का आपकी लाइफ में कुछ हुआ है, इसीलिए आप बहुत खुश हैं। अब आप काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक हैं और आपके लिए अब बहुत कुछ पॉजिटिविटी आप फील कर रहे हैं, कॉन्फिडेंस आ रहा है आपके पास, कॉन्फिडेंस आ रहा है और आप बहुत ज़्यादा अभी अंदर से खुश भी हैं। आपने एक्सेप्ट किया अपनी लाइफ को और लाइफ में किसी भी तरह की नेगेटिविटी से नेगेटिविटी से लड़ने के लिए अपनी लाइफ में आप कॉन्फिडेंस लेकर आए हो, ठीक है। हिम्मत बनाई है आपने, आपको ऐसा फील हो रहा है कि यस मैं आगे चलकर बहुत अच्छा कर पाऊंगा या कर पाऊंगी, और बिल्कुल आप करोगे क्योंकि आपकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन तो हुआ है। अब मेजर स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन आप अपने इनर वर्क को कर कर लेकर आएंगे, ठीक है। तो अगर ये एनर्जी आपकी है तो आप देखते हैं आपके पास आ क्या रहा है बेसिकली, ठीक है।
यस, um, यहाँ से देखेंगे। चाक्रा चाक्रा विजडम और एकल कार्ड से देखेंगे। Let's see. Vanity, despondence, victim, compliance. Okay, we have abundance, rejection, growth, release, dissipating, perseverance. Okay, ठीक है गाइस, आपकी एनर्जी uh, मैंने यहाँ देख ली और आपके लिए कार्ड्स भी आ गए हैं। जैसे कि मैंने बताया कि अब आप जिस तरीके से अपने करियर पर फोकस करने वाले हैं, कोई नई जॉब या कोई नए कोर्स में आपने खुद को इनरोल कराया है और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के बारे में सोच रहे हैं, तो यहाँ पर अब मुझे लग रहा है कि अब आपकी लाइफ में ग्रोथ होगा। और जैसे विक्टिम आप बनते आ रहे हैं दूसरे लोगों की वजह से, अब आप समझ पाएंगे देखो किस तरीके से आप यहाँ खड़े हैं और एक ड्रैगन को देख भी रहे हैं, तो अब आपको ना ये पता है कि आपको विक्टिम कैसे हो बनने से बचना है, ठीक है। इस चीज़ की क्लियरिटी आ रही है आपके पास, क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, आपने अपने इमोशंस पर कंट्रोल करना आप, आप सीखोगे और अब आप खुद को विक्टिम होने से बचाओगे। देखो आप थोड़े से तो इस एनर्जी में रहोगे क्योंकि अभी अभी आपने इतना बड़ा ये जो ब्रेक थ्रू देखा है। यहाँ पर देखो थोड़ा थोड़े टाइम पर आप थोड़े से उदास भी हो सकते हो, कभी-कभी आपको लो फील भी हो सकता है, लेकिन आप कोशिश करोगे कि इसको भी आप रिकवर करने की कोशिश करें, क्योंकि कहीं ना कहीं जब भी आप किसी काम में आगे बढ़ोगे, या हो सकता है ये हैबिट अभी भी हो आपकी, आपको रिजेक्शन का डर होता है कि कहीं रिजेक्शन ना मिल जाए, तो पहले से पहले रिजेक्शन के बारे में ना सोचकर पॉजिटिविटी लेकर आओ, हार्ड वर्क करो, तो आपकी लाइफ में ये ग्रोथ ही आएगा, ठीक है। रिजेक्शन का डर बिल्कुल रिलीज कर दो, बिल्कुल अपने दिमाग से निकाल दो। जो होना है वो बेस्ट होना है आपकी लाइफ में। जिस तरीके से आपने अब अ-, अपने अंदर इतना कॉन्फिडेंस आप लेकर आए हो, और मुझे क्या दिख रहा है ना, अबंडेंस आते हुए ही दिख रहा है। आप हर तरह की नेगेटिविटी को रिलीज कर कर अपनी लाइफ में अबंडेंस लेकर आ रहे हो, ठीक है। कुछ ना कुछ ऑनलाइन वर्क भी स्टार्ट कर सकते हो गाइस, इस जो भी आप ऑनलाइन काम करने वाले हो, या हो सकता है कि आपकी जॉब जो आपको मिली है ये ऑनलाइन ही मिली है, इसमें आपको अबंडेंस आते हुए मैं आपको देख पा रही हूँ। बिल्कुल अबंडेंस आएगा, मिलेगा आपको, आप पार्टीज वगैरह भी करेंगे, सेलिब्रेट भी करोगे अपनी सक्सेस, और आपकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा क्लियरिटी भी आएगी। लेकिन इसको आने में थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि एकदम से ही सब कुछ नहीं हो जाता। जब आपने कुछ करने की सोचा है तो ये धीरे धीरे ही इसका आपको रिजल्ट मिलना शुरू होगा। तो कॉन्फिडेंस आ रहा है, आप अपने इमोशंस पर कंट्रोल करना सीखेंगे, लाइफ में ग्रोथ लेकर आने पर फोकस करेंगे, काफ़ी चीज़ें आपकी लाइफ में अब सॉल्व होनी शुरू हो जाएगी और आप अपने आप को विक्टिम होने से भी बचाएंगे। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं। अकेले में बैठ के जो रोते थे, इन सारी चीज़ों को ना अब आपने रो लिए, जो आंसू बहाने थे बहा लिए, ठीक है। अब आपको किरण दिखनी शुरू हो गई है कि यस, अब लाइफ में चेंज लेकर आना है, लाइफ में बेटर चेंज लेकर आना है। वही चीज़ें मैं देख रही हूँ। तो कॉन्फिडेंस भी आ रहा है और जो ओवर थिंकिंग है ये भी ख़त्म होगी और कोने में बैठकर नहीं रहोगे, क्योंकि कहते हैं ना कितना रहोगे, अगर बहुत ज़्यादा तूफान है तो बारिश हो गई बहुत ज़्यादा, ठीक है। अब ऐसा तो है नहीं ना कि हमेशा ही बारिश होती रहेगी, कभी ना कभी तो ख़त्म होगी ना। तो वही सीन आपके साथ है। अब आप रेनबो को एंजॉय करने वाले हो अपनी लाइफ में, ठीक है। ये चीज़ें अब आप फील करोगे, अच्छा फील करोगे, कॉन्फिडेंस बिल्ड कर रहे हो, अपनी लाइफ में हार्ड वर्क कर रहे हो, तो ये मेजर स्टेप्स आपने लिए हैं। और देख लेते हैं गाइज और क्या आ रहा है आपके लिए और क्या आप अट्रैक्ट कर रहे हो। थ्रॉट चाक्रा, आप अपना थ्रॉट चाक्रा जो अभी तक आप बोल नहीं पा रहे थे, घुट घुट कर जी रहे थे, अब थ्रॉट चाक्रा आपका ओपन होगा, बैलेंस होगा। देखो बैलेंस आ रहा है आपकी लाइफ में, प्रॉपर बैलेंस। अब आप अपने काम को ना मन लगाकर करोगे, मन लगेगा आपके काम में। अब फ्रेम फाउंडेशन, आप अपने फाउंडेशन को अचीव करने के लिए या इसको बिल्ड करने के लिए अब मेहनत करोगे बहुत ज़्यादा, क्योंकि आपके लिए अब आपका फ्यूचर, आपकी सक्सेस इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यस, आपको ये दो कार्ड्स आए, मैं बताती हूँ, अभी एक कार्ड और ले लेते हैं। या लाइट, आप लाइटर साइड में देखोगे, ठीक है। आप एक डिसीजन लेंगे, आगे चल चलकर इम्प्लीमेंट भी करेंगे और अपनी लाइफ में स्टैंड भी लोगे खुद के लिए, बेटर स्टैंड। और दूसरी चीज़ है जो दिख रही गाइज, विजडम आते हुए देख रही हूँ, आपका थ्रॉट चाक्रा ओपन हो रहा है, लाइफ में प्रॉपर बैलेंस आ रहा है। स्टार कार्ड है ये, आपकी विशेष, आप अपने विशेष पर, अपने पर्पस पर काम करोगे तो यस आपका फोकस बढ़ रहा है, कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है और डिवाइन पे ट्रस्ट होगा, खुद पर ट्रस्ट बढ़ रहा है आपका, और आपको लग रहा है कि यस अब मुझे इस लाइफ में और जीना नहीं है, मुझे आगे बढ़ना है, मुझे प्रोग्रेस लेकर आनी है अपनी लाइफ में। तो यही एटीट्यूड मैं आपका देख पा रही हूँ।
लव लाइफ से रिलेटेड जो कार्ड्स, अभी तो गाइज आपकी लाइफ में सच में आपने ब्रेकअप देखा है या सेपरेशन में हो, हर्ट हो रहे हो आप, और इस हर्ट से जब जब तक आप निकलोगे नहीं ना बेटर तरीके से, तब तक हो सकता है कि आपको ये सेपरेशन ही देखना पड़े या अपनी एक सिंगल लाइफ ही जीनी पड़ेगी। क्योंकि जब हम ट्रांसफॉर्मेशन हमारी लाइफ में हो रहा होता है या अगर हमारी हीलिंग हो रही होती है और हम बहुत ही फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं और अभी अभी सोचा है कि यस इस कंडीशन से बाहर निकलेंगे, तो यस थोड़े टाइम के लिए आपको सिंगल रहना पड़ेगा अपने। और वैसे भी आपके लिए अब ये चीज़ें इतनी मायने मुझे लग भी नहीं रही है, क्योंकि आपके लिए मेन आपका पहले पर्पस है, इसी को इसी को आप अचीव करोगे ताकि कोई भी आपको इस लाइफ में कभी भी हर्ट ना करे। ठीक है, ये चीज़ें मुझे आपके लिए दिख रही हैं। I hope कि ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।